नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। इंडियन प्रीमियर लीग 2021 में बुधवार को दिल्ली कैपिटल्स और सनराइजर्स हैदराबाद की टीमें आमने सामने थी। इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने पहले गेंदबाजी और उसके बाद बल्लेबाजी से शानदार खेल दिखाया और सनराइजर्स हैदराबाद को आठ विकेटों से हरा दिया। इस मैच में जीत हासिल करते ही दिल्ली कैपिटल्स की टीम एक बार फिर पॉइंट्स टेबल के टॉप पर पहुंच गई। इस मैच के दौरान ऋषभ पंत के साथ एक मजेदार घटना हुई, जिसके बाद सोशल मीडिया पर ऋषभ पंत की तुलना टोक्यो ओलंपिक में जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीतने वाले भारत के स्टार एथलीट Neeraj Chopra से होने लगी है। आपको पूरा मामला समझाते हैं कि आखिर ऐसा हुआ क्या। मैच के दौरान शिखर धवन का विकेट गिर जाने के बाद ऋषभ पंत बल्लेबाजी करने आए थे। इस दौरान पारी के पंद्रहवें ओवर में Rashid Khan गेंदबाजी करने आए थे। इस ओवर में एक गेंद Rashid Khan ने आउटसाइड the off stump फेंकी और इस गेंद को देखकर पंत ने एक बड़ा शॉट लगाने की कोशिश की ऑफ साइड में और काफ़ी तेजी से बल्ला घुमा दिया, लेकिन गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं हुआ और ऋषभ पंत ने जितनी ताकत से बल्ला को घुमाया था, बल्ला उनकी हाथ से छूट गया और काफ़ी दूर जाकर गिरा। बस फिर क्या था, सोशल मीडिया पर लोग इस वीडियो और तस्वीरों को देखकर उनकी तुलना Neeraj Chopra से करने लग गए। हालांकि ये मजाक की बात थी, सब कह रहे थे कि ऋषभ पंत अपने बल्ले का इस्तेमाल भाले की तरह कर रहे हैं और उसे इतनी दूर फेंक रहे हैं। आपको बता दें, इसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान केन विलियमसन ने बल्ला उठाया और ऋषभ पंत को थमाया था। बात अगर मैच की करें तो इस मुकाबले में एसआरएच ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। दिल्ली कैपिटल्स ने शानदार गेंदबाजी करते हुए हैदराबाद की टीम को 20 ओवर में 9 विकेट पर 134 रन ही बनाने दिया था। जवाब में दिल्ली कैपिटल्स 17.5 ओवर में दो विकेट गंवाकर एक सौ उनचालीस रन बनाकर आठ विकेट से मैच जीतने में सफल रही। शिखर धवन बयालीस रन बनाकर आउट हुए, जबकि Shreyas Iyer ने सैंतालीस रन बनाए। वहीं कप्तान ऋषभ पंत ने पैंतीस रनों की शानदार पारी खेली। आपको बता दें, इस जीत के साथ दिल्ली कैपिटल्स के चौदह अंक हो गए हैं और टीम पॉइंट्स टेबल के टॉप पर चली गई है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।